हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग, नमस्कार, जय हिंद, जोहार, राधे राधे। मैं आपका gs एजुकेटर स्वागत करता हूं wifistudy studios which is part of Unacademy. तो आज शाम पांच बजे जैसा कि आप लोगों ने कहा था सर, प्राणियों की जो वैज्ञानिक नाम है, साइंटिफिक नेम या बॉटनिकल नेम, तो बॉटनिकल नेम की बात करेंगे तो वो कहाँ, प्लांट किंगडम में। लेकिन अगर मैं एनिमल की बात करूं तो इसे हम साइंटिफिक नेम ही कहेंगे। आज आपके लिए बिल्कुल अलग अलग से, अलग अलग इन द सेंस कि आज मैं पढ़ा दूंगा आपको एनिमल्स के साइंटिफिक नेम, और कल जब हमारी क्लास लगेगी तो हम देख लेंगे प्लांट किंगडम में, जिससे आपका हौच पौच नहीं होगा, याद रखने में आसानी होगी। क्योंकि अगर मैं जंबल कराता तो आपको हौच पौच हो जाता, <clears throat> मैं अगर जंबल कराता तो हौच पौच हो जाता, इसीलिए मैंने जंबल नहीं कराए। <clears throat> मेरी आवाज आ रही है, दिख रहा हूं मैं, इसीलिए मुझे अलग अलग कराना पड़ा। तो आज मैं आपके सामने प्राणियों के वैज्ञानिक नाम यानी Scientific Name Of Animals की बात करते हैं। जितने भी इंपॉर्टेंट हैं कोशिश करेंगे कि एक लेक्चर में तो कंप्लीट नहीं होगा, लेकिन आज के बाद फिर से कभी पार्ट टू करे करा दिया जाएगा, जिससे आपको रिवीज, तब तक आप रिवीजन भी कर लोगे, और जब अगली बार क्लास होगी इसकी तो कम से कम कुछ कॉन्फिडेंस लेवल भी हाई होगा आपका। ठीक है, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग बच्चे, गुड इवनिंग, क्या हाल है? अब मेरी जो स्पेशल क्लास है आपको दस बजकर पंद्रह मिनट सुबह, पांच बजकर पैंतीस मिनट शाम और रात दस बजकर पांच मिनट पे, ये बैक टू बैक तीन लेक्चर आपको मिलेंगे स्पेशल फ्री। ठीक है, तीन लेक्चर। यहां देखते हैं विदाउट ऑप्शन, यहां पे आपको मॉक टेस्ट और यहां चैप्टर वाइज। इसके अलावा आज से वर्ल्ड ज्योग्राफी का बैच शुरू हुआ था एसएससी में, और कमिंग डेज में एक से दो दिन में railway में बैच शुरू हो जाएगा, तो आप ज्वाइन कर सकते हो रेफरल कोड बाबा टेन लगाकर। ठीक है गौरव, कब आपको पीडीएफ नहीं मिलता सो बता दो, कब आपको पीडीएफ नहीं मिलता? कोई ऐसा बच्चा है जो बता दो कि पीडीएफ नहीं मिलता आपको? कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना हो आप रेफरल कोड बाबा टेन यूज कर सकते हो। सवाल नंबर वन की बात करते हैं, यार देखो कहता है सर सबसे पहले बताएं कि जीव विज्ञान में, बायोलॉजी में प्रत्येक जीव के दो नाम होते हैं, नाम के दो हिस्से होते हैं, आखिर ये साइंटिफिक नेम की जरूरत क्यों आन पड़ी? तो जीव विज्ञान में प्रत्येक जीव के नाम के दो हिस्से होते हैं। कौन कौन बच्चे? फर्स्ट में जीनस, दैट मीन्स वंश का नाम, जो हमेशा बड़े अक्षर के साथ शुरू होगा, और सेकंड की बात करें दूसरे जाति, जो छोटे अक्षर के अक्षर के साथ शुरू होती है और इटैलिक में होगा। ये ये किसमें होगा? इटैलिक में। लिंग होता है ना इटैलिक, बोल्ड, इटैलिक। तो वंश का नाम जो हमेशा बड़े अक्षर के साथ शुरू होगा। सेकंड जाति होती है, जाति को डिनोट करता है जो छोटे अक्षर के साथ शुरू होती है, और वो इटालियन लैंग्वेज में, इटैलिक लैंग्वेज में देखने को मिलता है।
कैसे? इटैलिक लैंग्वेज में देखने को मिलता है। सारिका, सारिका बिल्कुल पूछे जाते हैं बच्चे। उदाहरण के तौर पे देखो, मैंने क्या कहा, दो नाम है। साइंटिफिक नेम ऑफ ह्यूमन, मानव का वैज्ञानिक नाम होमोसैपियंस। क्या है ये? होमोसैपियंस। देखो ये कैपिटल में है और ये स्मॉल में, सैपियंस, होमो सैपियंस। होमो यानी वंश का नाम, सैपियंस यानी जाति का नाम। वैसे ही साइंटिफिक नेम में, वैज्ञानिक नेम में देखने को मिलता है, वैसे ही वैज्ञानिक नेम में देखने को मिलता है। तो इसकी शुरुआत किसने की? कैरोलस लीनियस या कार्ल लीनियस ने। दैट मीन्स इसे हम फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कहते हैं। तो father of taxonomy that mean वर्गीकरण के पिता कौन है? कैरोलस लीनियस या कार्ल लीनियस, जो 1973 में यह कॉन्सेप्ट दिए, जो स्वीडन के ये स्वीडिश स्वीडन के ये जीव वैज्ञानिक थे। दैट मीन्स कह सकते हैं कि basic unit of classification is species, वर्गीकरण की मूल इकाई जाति है। क्लियर आई बात समझ में? यानी वर्गीकरण की मूल इकाई जाति के जाति पर आधारित है। अब आते हैं सवाल में, What is the scientific name of tiger? बाघ का वैज्ञानिक नाम क्या है? जल्दी दरअसल शेयर करो यार, तभी तो मजा आएगा। फिर ये तो मैंने थोड़ा सा आपको डायरेक्शन थोड़ा सा बता दिया कि किस आधार पे साइंटिफिक नेम रखे जाते हैं। तो बाघ का वैज्ञानिक नाम क्या होगा? Panthera leo, Panthera tigris, Panthera pardus या बाइनस बोनस बोनसस क्या होगा? बाघ का वैज्ञानिक नाम की बात करें तो बाघ का वैज्ञानिक नाम, टाइगर का वैज्ञानिक नाम पैंथेरा टिग्रिस, पैंथेरा टिग्रिस। तो ये क्या है? पैंथेरा लियो क्या है? पैंथेरा पार्डस क्या है? आइए समझते हैं। यानी बाघ का वैज्ञानिक नाम की बात करें, पैंथेरा लियो क्या बच्चे? लायन, पैंथेरा लियो शेर, पैंथेरा पार्डस लेपर्ड। और बाइनस बाइसन बोनस की बात करें, ये यूरोपियन बाइसन है, एक प्रकार का भैंसा या बैल कह दो। याक समझते हो? याक जिसको जंगली सांड कहते हैं, याक। उसी प्रकार से बाइसन बोनस देखने को मिलता है जो यूरोपियन बाइसन है। कैसे? इस तरीके से आप देख सकते हो, ये यूरोपियन बाइसन है, यूरोपियन बाइसन, यूरोपियन बाइसन है। क्या बच्चे? यूरोपियन बाइसन है। इस प्रकार से आप देख सकते हो ये।
ठीक है, ये देख लो कैसा दिखता है ये, क्लियर। सवाल नंबर दो, what is the scientific name of bear? भालू का वैज्ञानिक नाम क्या है? Canis lupus, Canis vulpes, Camelus dromedarius या उर्सिडी कार्निवोरा। और मैं आपको बता दूं कि वैज्ञानिक नाम से जो railway का पेपर हुआ था आरआरबी जेई 2018-19 में, आरआरबी जेई में एक सवाल बिल्कुल रहा है साइंटिफिक नेम से, और पहले भी railway का ये पसंदीदा सवाल रहता है। पहले से भी railway का कोई भी एग्जाम देखोगे, जल्दी, भालू का वैज्ञानिक नाम क्या होगा? उर्सिडी कार्निवोरा। टिंकू ओपीएससी का जवाब दिखा, बिल्कुल केवल टिंकू जी का जवाब दिखा है, वाह मेरे टिंकू जी आ। माहिका का भी जवाब दिखा, लेकिन गलत। अच्छा सूरा गाय बोलते हैं, ओके। तो Ursidae Carnivora. Sir Canis lupus wolf भेड़िया, कैनिस वल्पिस लोमड़ी, और बच्चे कैमलस। अब खुद निकालो ना, कैमलस, कैमलस यानी कैमल, कैमल यानी ऊंट। क्यों इसके चक्कर में पड़े हो, देख लो। कैमल मीन्स क्या होता है? ऊंट होता है ना बच्चे, तो ये ऐसे ही निकाल देते हैं ना, इसको ऐसे निकाल देते। आई बात समझ में? तो दो सवाल, <coughs> दो सवाल से आपके आठ सवाल के जवाब निकल कर आए हैं, आठ सवाल के जवाब निकल कर आए हैं, ठीक है। आगे देखो, what is the scientific name of crow? कौवा का वैज्ञानिक नाम क्या है? जल्दी <coughs> जल्दी। सवाल नंबर तीन, कौवा का वैज्ञानिक नाम बच्चे क्या होगा? What is the scientific name of crow? अब देखो कैसे याद रखें, क्रो, क्रो कैसे याद रखें भाई? क्रोवस, क्रोबॉय, कैसे याद रखें? बिल्कुल निकालो ना। अभी मैं बता चुका हूं, बाइसन बोनसस ये देख चुके हो, ये भैंसा की तरह था, याक की तरह, सूरा गाय की तरह जो है। तो कोर्वस स्प्लेंडस की बात करें, कौवा का वैज्ञानिक नाम है ये, कौवा का वैज्ञानिक नाम। अब आपके सामने ये दो ऑप्शन बने हैं, दो ऑप्शन में देखते हैं क्या होगा। बाइसन बोनसस ये मैं बता चुका हूं, यूरोपियन बाइसन। अब देखो ऐसे, एक्वस एसिनस, एसिनस यानी एस, एस यानी गधा, एक्वस एसिनस यानी एसिनस यानी गधा, और भैया ब्लोनोपटेरा मसुकल्स व्हेल।
आई बात समझ में? इसीलिए याद रखना पड़ेगा, बिल्कुल याद रखना, याद रख लेना, क्योंकि एक से दो सवाल आपके प्रत्येक पेपर में रहेंगे, ठीक है। ऐसे ही याद होगा, वैसे याद नहीं होगा, बिल्कुल कुछ ना कुछ जोड़ना पड़ेगा तभी याद होगा। भैंस का वैज्ञानिक नाम, what is scientific name of buffalo? भैंस का वैज्ञानिक नाम क्या है? फेलिस कैटस, बुबलस बुबलिस, एसिनोनिक्स जुपेटस या क्रोकोडिलिया नाइलोटिक्स। सवाल नंबर चार, जल्दी। नहीं गुप्ता जी याद नहीं करना है, इसे दुकान में बेच देना है जाकर, पीडीएफ आपको मिलेगा, उसको प्रिंट निकालना और दुकान में बेच देना, सेल कर देना, कम से कम टॉफी के पैसा निकल जाएंगे आपके। भाई भैंस का नाम बुबलस बुबलिस, कितना बढ़िया नाम है यार, देखो कितना अच्छा नाम है, बुबलस बुबलिस। किसका नाम है ये? भैंस का वैज्ञानिक नाम। फेलिस कैटस की बात करें, देखो C A T cat, cat mean बिल्ली, तो फेलिस कैटस किसका? बिल्ली का। देखो यहीं पे कई सारे याद हो जाएंगे। अब देखो क्रोकोडिलिया, क्रोकोडाइल मगरमच्छ यानी क्रोकोडिलिया नाइलोटिक्स, ये किसका हो गया? तो क्रोकोडाइल का। अब देखो यहीं पे आपने बिल्ली का निकाल लिया, यहीं का आपने भैंस का निकाल लिया, यहीं पे आपने क्रोकोडाइल का निकाल लिया, बचा ऑप्शन नंबर सी, बचा ऑप्शन नंबर सी चीता। एसिनोनिक्स जुपेटस की बात करें चीता, फेलिस कैटस की बात करें बिल्ली, और क्रोकोडिलिया नाइलोटिक्स की बात करें मगरमच्छ। ये आपके सामने। What is the scientific name of elephant? हाथी का वैज्ञानिक नाम क्या है? अलुरपोडा मेलानोलुका, मुस्का डोमेस्टिका या प्रोबोसिडिया इल्पेहंटिडी या हाइमेनोपेट्रस फॉर्मिसीडे। सवाल नंबर पांच, जल्दी। एलिफेंट लिखा हुआ कहीं? अरे भाई मेरे निकाल तो लो, हाथी का स्पेलिंग बताना पड़ेगा क्या? एलिफेंट। अब देखो मुस्का डोमेस्टिका, ये हाउस फ्लाई घरेलू मक्खी का है क्या? जरा बताना कमेंट बॉक्स में, अगर आपको लगता है सर घरेलू मक्खी का है तो कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल। ये लाल पांडा, ये सॉरी विशाल पांडा, विशाल पांडा, ठीक है, आगे देखो तो मुस्का डोमेस्टिका बिल्कुल घरेलू मक्खी। अब कोरवा सस्प्लेंडस कौवा और हाइमेनोपेट्रस फॉर्मिकिडे। अब देखो फॉर्मिक एसिड किसमें पाया जाता है बताओ जरा। फॉर्मिक एसिड, फॉर्मिक एसिड किसमें पाया जाता है? देखो कैसे निकालेंगे। फॉर्मिक एसिड चींटी में पाया जाता है, तो सर फॉर्मिकिडे किसका होगा? ये चींटी का ही, याद रहेगा, याद रहेगा ना। यानी फॉर्मिकिडे, फॉर्मिक एसिड लाल चींटी में, यहां ये निकाल लिया तो बच्चे बिल्कुल याद रहते रहते याद आ जाएगा, पढ़ते पढ़ते याद हो जाएगा बिल्कुल। बकरी का वैज्ञानिक नाम, what is the scientific name of goat? बकरी का वैज्ञानिक नाम जल्दी। तो बकरी का वैज्ञानिक नाम कापरा हिरकस, बकरी का वैज्ञानिक नाम क्या होगा? कापरा हिरकस। आगे देखो तो सर एलुरापोडा मेलानोलुका, अभी मैंने कहा विशालकाय पांडा और चिरापेट्रा का चमगादड़, ये क्या है? एक मैमल्स है, एक स्तनपायी है चमगादड़, स्तनपायी है। क्या है बच्चे? एक स्तनपायी है। तो चिरोपेट्रेया, चिरोपटेरा, चमगादड़ और एलुरोपोडा मेलानोलुका, ये विशालकाय पांडा, जायंट पांडा, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। What is the scientific name of frog? मेंढक का वैज्ञानिक नाम क्या है? Equus zebra, Rana tigrina, Rattus rattus या एरेटोडैक्टाइल सर्वाइड। सवाल नंबर सात, जल्दी। विश्वंत पीडीएफ आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा बच्चे। मेंढक का वैज्ञानिक नाम की बात करें क्या होगा? राना टिग्रिना। मेंढक का वैज्ञानिक नाम राना टिग्रिना है, क्या होगा? राना टिग्रिना। अब देखो चूहा का, रैट मीन्स क्या होता है? चूहा, रैटस रैटस, ये चूहा हो गया। ये जेबरा का खुद लिखा हुआ जेबरा, निकालो ना, जेबरा निकल गया, मेंढक निकल गया, चूहा निकल गया। अब एरोटोडैक्टाइल सर्वाइड की बात करें तो हिरन, रैटस रैटस चूहा और इक्वस जेबरा का जेबरा, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इसकी पीडीएफ मिलेगी नहीं आपको, आप लोग ना क्लास रेगुलर नहीं करते हो, केवल पीडीएफ पीडीएफ हल्ला करते हो। रेगुलर क्लास करोगे तभी पीडीएफ मिलेगा आपको। खरगोश का वैज्ञानिक नाम, what is scientific name of rabbit? Leopardus cuniculus या Artiodactyla cervidae, Ailuropoda melanoleuca, Equus ferus caballus. सवाल नंबर आठ, बताओ क्या होगा?
मिश्रा जी बड़े अजीब नाम है, बड़े अच्छे लगते हैं, ऐसे ही सवाल आपके एग्जाम हॉल में दिखेंगे तो मजा आएगा। खरगोश का वैज्ञानिक नाम की बात करें लियोपेरिड क्यूंकुलस, ये हिरन का हो गया। सर्वाइड की बात करें ये हिरन हो गया, ये हिरन हो गया बच्चे। अभी मैंने बताया एलुरोपोडा मेलानोलुका, ये क्या हो गया? विशालकाय पांडा, विशालकाय पांडा हो गया ये। देखो सर एलुरोपोडा मेलानोलोका विशालकाय पांडा, सर्वाइड की बात करें हिरन। अब देखो इक्वस फेरस कैबिलस घोड़ा। अब खरगोश का एक और नाम मिलता है आपको देखने को, ओरिटो ओरेक्टोलैगस ट्यूनिकुलस, ये खरगोश का एक और नाम है, गलती मत करना, याद रख लेना, याद रखना एक और नाम है, ठीक है बच्चे। What is the scientific name of giraffe? Giraffe का वैज्ञानिक नाम क्या है? चिरोपटेरा, डायसारोस बाइकॉर्निस, लामापकोस या जिराफ हॉर्डिस। जल्दी सवाल नंबर नाइन। दीपक जी मैं पढ़ा रहा हूं वैज्ञानिक नाम, जितने भी प्राणियों के वैज्ञानिक नाम हैं ऊपर देख लो, ऊपर यहां लिख रहा होगा प्राणियों के वैज्ञानिक नाम। देर से आए क्या भैया? देर से आए हो क्या? तो जिराफ का वैज्ञानिक नाम लिखा हुआ तो है जिराफ, ये तो हंड्रेड परसेंट सही किए होंगे आप लोग, हंड्रेड परसेंट सही किया होगा इसमें। दीपक जी को ना समझ में आया, उसने लामा पकोस लगा दिया, बहुत बढ़िया। तो चिरोपटेरा अभी मैंने कहा बैट, डायसेरोस बाइकॉर्निस गैंडा, देखो है ना, रेनोसेरस, और लामा पेकोस का अल्पाका, ये क्या है? तो ये भेड़ की प्रजाति का है, भेड़ की प्रजाति का है, ठीक है, अल्पाका। जैसे आप लामा देखते हो, लामा यह भी भेड़ की प्रजाति का है जिसके आरबीसी में न्यूक्लियस पाया जाता है, तो वही अल्पाका लामा पकोस, ठीक है। What is scientific name of cobra? Cobra का वैज्ञानिक नाम क्या है? एलुरोपोडा मेलानुलोका, ग्रुस ल्यूकोगेरनस, एक्यूस एसिनस या एलाफिडा नाजा नाजा। सवाल नंबर दस, जल्दी। बिल्कुल Rahul, group D, NTPC, SSC. Deepak ji मैं सीख रहा हूं अभी पढ़ाने के लिए।
जल्दी बताओ क्या होगा? तो क्या होगा बच्चे? एलापीडा नाजा नाजा, सांप को कोबरा को कहना नाजा नाजा, एलाफिडा नाजा नाजा कोबरा का वैज्ञानिक नाम है। अभी मैंने बताया एलुरापोडा मेलानुलोका ये किसका है? तो ये विशालकाय पांडा का, विशालकाय पांडा का। अरे बात समझ में, ये विशालकाय पांडा का, ये हो गया कोबरा का, ये कोबरा का वैज्ञानिक नाम है। ठीक है, आगे देखो, अलूरपोडा मेलानुलोका पांडा और ग्रुस ल्यूकोगैरनस की बात कर रही है, साइबेरियन क्रेन है। और अभी मैं देख चुका हूं पहले इक्वस एसिनस, ये गधा यानी गधा, डोंकी, डोंकी, ये क्या होगा? डोंकी। ठीक है, आगे देखो सवाल नंबर ग्यारह, what is scientific name of rhesus monkey? Rhesus बंदर का वैज्ञानिक नाम क्या है? जल्दी। वाह विकास कुमार जी शुक्रिया। बताओ सवाल नंबर ग्यारह क्या होगा बच्चे? रीसस बंदर का वैज्ञानिक नाम क्या है? मकाका मूलत या एसिनोनिक्स जुबेटस, गजेला बेनेटी या ग्रस ल्यूकोगेरेनस। सवाल नंबर ग्यारह क्या होगा? जल्दी जल्दी जल्दी। सवाल नंबर ग्यारह की बात करें तो रीसस बंदर का वैज्ञानिक नाम क्या होगा? मकैक। इसे क्या कहते हैं? मकैक भी कहते हैं, मकैक। वही रीसस बंदर याद होगा जिसके नाम पर हम आरएच फैक्टर रखते हैं, यानी ब्लड में जो आरएच फैक्टर पाया जाता है वो रीसस मंकी के नाम पर है, बिल्कुल याद रखना। ठीक है, मकैक, ठीक ना बच्चे। तो अब ये देखो एसिनोकिक्स, एसिनोनिक्स जुबेटस की बात करें चीता, गजेला बेनेटी की बात करें चिंकारा, और ग्रस ल्यूकोगैरनस की बात करें साइबेरियन क्रेन। ये तीन नाम आपको यहां देखने को मिलते हैं। ठीक है, black buck, what is the scientific name of black buck? Black buck का वैज्ञानिक नाम क्या है? जल्दी, ब्लैक बक का वैज्ञानिक नाम क्या है? सवाल नंबर बारह, जल्दी। तो ब्लैक बक का वैज्ञानिक नाम की बात करें क्या होगा? एंटीलॉप सर्वाइकैप। ये एंटीलॉप, एंटीलॉप मतलब होता है ना लंगूर, यानी ब्लैक बक का वैज्ञानिक नाम क्या होगा? एंटीलोप सर्वाइकैप। अब यहां पर पावो क्रिस्टेटस की बात करें, मयूर, मोर, ये मोर का हो गया, ये मोर का हो गया। अब आगे देखो, यहां से निकालें तो सर बोसेलाफस ट्राकागोमेलस नीलगाय, पावो क्रिस्टेटस मयूर और गैविलिस गैंगेटिकस गेवियल या घड़ियाल, या घड़ियाल, ये आपके सामने है। आगे देखो, हाउस लिजार्ड का वैज्ञानिक नाम क्या है? जो घरेलू में आप घर में देखते होंगे, घरेलू वाल छिपकली। What is the scientific name of house wall lizard? Hippopotamus amphibius, Bubo virginianus या ओरिगो ओरिक्टोलैगस क्यूनिकुलस या हेमिडैक्टाइल्स फ्लेविविरिड्स। सवाल नंबर तेरह, जल्दी बताओ क्या होगा। सवाल नंबर तेरह, ये किसका होगा? हिप्पोपोटामस, ये गैंडा, ये क्या होगा? गैंडा। क्या होगा ये? गैंडा। ठीक है, आगे देखो, अगर मैं बात करूं दरियाई घोड़ा, हिप्पोपोटामस, हिप्पोपोटामस यानी दरियाई घोड़ा, उभयचर या दरियाई घोड़ा। बूबो वर्जिनियस की बात करें तो सींग वाला उल्लू, और ओरिक्टोलैगस की बात करें ये खरगोश। मैंने पढ़ाया था कि खरगोश को कुछ और ना, एक और नाम से जानते हैं, तो ओरिक्टोलैगस क्यूनिकुलस खरगोश। ठीक है, सवाल नंबर चौदह, हाउस स्पैरो का वैज्ञानिक नाम क्या है? What is the scientific name of house sparrow? House sparrow का वैज्ञानिक नाम क्या होगा? मोलपेज कैफर या यूडोनोमिसिस स्कोलोपेकस, पेसर डोमेस्टिकस, कोलंबा लिविया। सवाल नंबर चौदह, जल्दी। हाउस स्पैरो की बात करें, पेसर डोमेस्टिकस, पेसर डोमेस्टिकस ये किसका? हाउस स्पैरो यानी घरेलू गौरैया की बात करते हैं, ये घरेलू गौरैया। दैट मीन्स मोलेपस कैफर की बात करें बुलबुल, यूडोनोमिसिस की बात करें कोयल, और कोलंबा लिविया की बात करें कबूतर। ये चार नाम जो आपको दिखे वो किससे थे? वो बर्ड से रिलेटेड थे। अभी पता है मजा नहीं आ रहा होगा, अभी भी लोगों को लग रहा होगा सर मजा नहीं आ रहा है, कुछ याद नहीं हो रहा। कोई बात नहीं बच्चे, मैं मार्च के महीने से कहता आ रहा हूं तैयारी करने के लिए। जब पंद्रह दिसंबर निकल जाएगा, जब रिजल्ट नहीं होगा, तब पूछा जाएगा कि आप क्या कर रहे थे।
किंग कोबरा का वैज्ञानिक नाम क्या है? What is the scientific name of king cobra? जल्दी, किंग कोबरा का वैज्ञानिक नाम क्या है? हाइड्रोफिनाइने, पाइथन मोलुरस, पाइटास म्यूकोसा या ओफियोफैगस हन्ना। सवाल नंबर पंद्रह, जल्दी, क्योंकि बच्चे पढ़ने वाले बच्चे तो पढ़ेंगे ही, इसमें कोई शक ही नहीं है। अभी हिस्ट्री का सवाल लेकर चले आए, पॉलिटी का सवाल लेकर चले आए, आसान आसान, तो बिल्कुल बच्चों को लगेगा बिल्कुल ये आसान सवाल है। किंग कोबरा की बात करें, ओपियोफैगस हन्ना। अब ये देखो सारे के सारे सांप से रिलेटेड हैं। हाइड्रोफाइना समुद्री सांप, पाइथन भारतीय अजगर, और ये क्या बच्चे टैस म्यूकोसा की बात करें धामन या चूहा सांप। क्या बोलते हैं? धामन या चूहा सांप। क्यों? चूहा को खाता है ये, इसीलिए सब चूहा सांप बिल में रहता है ना चूहे की तरह। कठफोड़वा का वैज्ञानिक नाम, scientific name of a woodpecker, जल्दी। तो कठफोड़वा का वैज्ञानिक नाम क्या होगा? मिलान रेपस लेविस, मिलान रेपस लेविस कठफोड़वा का वैज्ञानिक नाम है, कठफोड़वा का वैज्ञानिक नाम। अब आपके सामने Setophaga nigrensis, black throat grey babbler, एक ऐसी चिड़िया जिसके गर्दन बिल्कुल ब्लैक कलर की दिखाई पड़ती है। फिर मिलान रेपस लोविस, लुइस का कठफोड़वा, फिर सैग्नस कोलंबियनस, टुंड्रा हंस यानी स्वान की बात करें, स्पेजला ब्रेवरी की बात करें, यह भी स्पैरो यानी गौरैया। ईगल का वैज्ञानिक नाम, scientific name for eagle, eagle का वैज्ञानिक नाम की बात करें तो एक्विला क्राइसोटस, एक्विला क्राइस्टोस, ये किसका? ईगल का यानी बाज का, बाज का वैज्ञानिक नाम है, बाज का वैज्ञानिक नाम। अब यहां देख सकते हो एक्विला क्राइस्टोस की बात करें सुनहरा बाज, कॉक्सिजस अमेरिकन की बात करें पीले बिल वाले कोयल, टर्डस अमेरिकन की बात करें अमेरिकन रॉबिन, या सियालिया मैक्सिकाना की बात करें पश्चिमी ब्लूबर्ड, ये आपके सामने। तो ये था आज का सेशन। अभी आपके लिए स्पेशल क्लास रखी गई है पांच बजकर पैंतीस मिनट पे करंट अफेयर्स के लिए पचास सवाल, फिफ्टी एमसीक्यू जो जनवरी से लेकर सितंबर के बीच जो आपने पढ़ा है। आप ज्वाइन करना अनअकैडमी पे बिल्कुल फ्री, कोई पैसा आपको नहीं देना पड़ता, स्पेशल क्लास के लिए ज्वाइन कर सकते हो अनअकैडमी पे। ठीक है बच्चे, कैसे ज्वाइन करें? सबसे पहले अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करना, इसके बाद उसे ओपन करना, अपना मोबाइल नंबर डालना और सिक्स डिजिट ओटीपी पे क्लिक करोगे। जैसे क्लिक करोगे अपना गोल सेलेक्ट करना railway एग्जाम, यहां पे देख रहे हो तीन लाइन बनी है, और railway एग्जाम सर्च करने के बाद फिर मेरे नाम को सर्च करना Rohit Kumar और मुझे फॉलो कर लेना।
इसके अलावा अगर आपको सब्सक्रिप्शन लेना है, जो आज वर्ल्ड ज्योग्राफी का पहला लेक्चर हुआ था वो ज्वाइन करने के लिए या railway ज्वाइन करने के लिए, तो railway एग्जाम को सिलेक्ट करने के बाद या एसएससी एग्जाम को सिलेक्ट करने के बाद गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना। क्लिक करने के बाद कितने मंथ की, तो कम से कम बारह महीने बच्चे, क्योंकि हम नब्बे सवाल की तैयारी करेंगे railway में और साथ साथ रीजनिंग और मैथ। इसके अलावा आप बात करो एसएससी की तो मैथ्स, रीजनिंग, जीके, gs और इंग्लिश ओवरऑल सारे। दो साल की फी railway का छह हजार, एसएससी का एक साल का छह हजार। तो छह हजार में जैसे कोड यूज करते हो बाबा टेन रेफरल कोड, चौवन सौ फी हो जाता है, दस परसेंट रिबेट, आपके पास कॉइन्स जमा होगा और वहां से भी फायदा उठा सकते हो। कैसे पे कर सकते हो? क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड दोनों से, <coughs> ठीक है। रेफरल कोड क्या होगा? बाबा टेन। अगर सेशन अच्छा लगा होगा तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। पहली बार आए होंगे स्टूडियो चैनल।